चलते चलते हँसते गाते यूँ कटे safar zindagi ka, safar zindagi ka.
नमस्कार। safar zindagi ka है शो में मैं आपका फिर से स्वागत करती हूँ। कवि समाज को दर्पण दिखाता है, अपने विचारों को काव्य में पिरोकर एक सुगंधित माला तैयार करता है। आज के हमारे अतिथि हैं श्री मुरलीधर जी गौड़, जो राजस्थानी भाषा के कवि हैं। तो मैं आपको उनसे रूबरू कराती हूँ। आइए मैं आपकी मुलाकात उनसे करवाती हूँ। सर नमस्कार।
नमस्कार नमस्कार साहब, सभी दर्शकों को मेरा प्रणाम।
सर आपकी काव्य यात्रा कब से शुरू हुई?
जी, मेरा लिखने का शौक़ शुरू से कक्षा सात की उम्र में जब मैं पढ़ता था, उस समय ही मुझे लिखने का शौक़ लगा। और आप ये जानते हैं कि कहीं ना कहीं कोई भी जो रचनाकार होता है, उसकी प्रेरणा में कोई ना कोई बड़ा कवि होता है।
जी।
ऐसे ही मेरी प्रेरणा में राजस्थानी के बहुत लोकप्रिय मधुर गीतकार श्रीमान दुर्गादान सिंह जी गौड़ साहब मेरी प्रेरणा में रहे। मैंने शुरू से उनको सुना और वहीं से कक्षा सात की उम्र से ही मैंने एक गीत मैंने लिखा उसी समय।
सर आप कहाँ से हैं?
मूल रूप से मेरा जो निवास है, मैं राजस्थान के ही कोटा डिस्ट्रिक्ट में सांगोद तहसील है, उसी में एक ग्राम पड़ता है हिंगी, वहाँ का मूल निवासी हूँ।
सर आप किस-किस तरह की कविताएँ लिखना पसंद करते हैं?
जी, मैंने हिंदी में भी लिखा है, लेकिन मूल विधा मेरी राजस्थानी में ही रही है।
जी।
दरअसल राजस्थानी के जितने भी गीतकार हुए हैं और जो साहित्यकार हुए हैं, मूलतः रुझान उनका गीत की तरफ ही रहा है।
हाँ जी।
गीत एक ऐसी विधा है जिससे स्वस्थ मनोरंजन होता है और सहज रूप से दिल के अंदर प्रवेश कर जाता है।
जी।
तो इसलिए हमारे मन के अंदर भी जब वो बात आई, हमने शुरू में जब राजस्थानी के गीत सुने तो राजस्थानी में ही लिखने का मन हुआ और इसीलिए मेरा राजस्थानी के प्रति लिखने का रुझान हुआ और मैंने राजस्थानी में ही लिखना शुरू किया।
आपकी mobile कविता बड़ी फेमस हुई है, तो आप दर्शकों को अपनी वो कविता ज़रूर सुनाइए।
उस समय एक दौर था कि mobile आजकल तो स्मार्टफोन में तब्दील हो गया।
जी।
उस समय mobile लोगों के पास थे तो खूब शौक से लोग बाग दिखाते थे, गले में टांगते थे। आजकल तो लोग बाग जब देखते हैं कि mobile, हर व्यक्ति के हाथ में mobile आ गया, तो लोग बागों ने अब छुपाना शुरू कर दिया, उसको छुपा करके रखते हैं। लेकिन एक दौर था जब गले में लटका करके रखते थे, वो दिखाते थे। तो उस समय मैंने एक टेक्नोलॉजी से संबंधित एक रचना है, निवेदन करना चाहता हूँ। देखिए आप, दरअसल इस रचना की शुरुआत मैंने बाथरूम से करी। और जब भी ये बात मैं कहता हूँ कि बाथरूम से शुरुआत करिए तो लोगों को हंसी आती है। दरअसल हंसने वाली कोई बात नहीं है, क्योंकि प्रातःकाल की शुरुआत बाथरूम से ही होती है। और वहीं से मैंने रचना उठाई है। देखिए आप। <clears throat> हम्म, कोई बाथरूम मस, कोई बाथरूम मस, कोई बेडरूम मस, कोई साइकिल पस, मोटरसाइकिल पस, कोई मोटर गाड़ी में तो कोई रेलगाड़ी में, हर कोई मल्ल करता hello hello. कोई कान के चपकार, कोई कमर में लटकार, राख छाती सू लगार जान लल्लो। mobile phone. हम्म, कोई बाथरूम मस, कोई बेडरूम मस, कोई साइकिल पस, मोटरसाइकिल पस, कोई मोटर गाड़ी में तो कोई रेलगाड़ी में तो हर कोई मल्ल करता hello hello. कोई कान के चपकार, कोई कमर में लटकार, राख छाती तू लगार जान लल्लो। के नया युग को आविष्कार, चाहे नर हो या नार, जन जन की बदलगी स्टाइल। Mobile हाय mobile, mobile हाय mobile. एसएमएस करके इसमें एक लिखा हुआ संदेश आता है। किस तरह से पति की प्रेमिका के संदेश को उसकी पत्नी पढ़ लेती है और क्या होता है, देखिए आप, कि देखो एक और या आज़ादी देख लो, आपसी संबंधा की बर्बादी देख लो। देखो एक और या आज़ादी देख लो, आपसी संबंधा की बर्बादी देख लियो। कि प्यार को संदेश प्रेमिका को mobile पे, प्यार को संदेश प्रेमिका को mobile पे, चुप के घर हाली न भी देख लियो। कि प्यार को संदेश प्रेमिका को mobile पे, चुप के तू घर हाली न भी देख लियो। कि पूछी प्रेमिका की ठाम, पहुंची प्रेमिका की ठाम, हो गया पति देव जाम, वो तो देखता ही हो गया जी घायल। Mobile हाय mobile, mobile हाय mobile. मुन्ना भाई एमबीबीएस पिक्चर देखी होगी आपने, उससे जुड़ी हुई बात देखो आप, किस तरह से mobile से प्रश्नों के उत्तर देख करके डॉक्टर बन जाता है व्यक्ति।
कि <clears throat> चोर बेईमाना के तो हो गया जी, चोर बेईमाना के तो हो गया जी, आगे चे फलाइंग हो जा फैली संदेश। भैया गड़िया चेक हो रही, जरा संभल के आना। कि चोर बेईमाना के तो हो गया जी, आगे चे फलाइंग हो जा फैली संदेश। के mobile सु प्रश्न का उत्तर लिख लिख कर, mobile सु प्रश्न का उत्तर लिख लिख कर, मुन्ना भाई हो गया जी एम बी बी एस, मुन्ना भाई हो गया जी एम बी बी एस। कि नालायका के बाहर मजे आ गए। आला शब्द आता है इसमें एक, जिसको स्टेथोस्कोप कहते हैं, डॉक्टर मरीज की धड़कन देखता है। कि चोर बेईमाना के तो हो गया जी, आगे चे फलाइंग हो जा फैली संदेश। कि mobile सु प्रश्न का उत्तर लिख लिख कर, मुन्ना भाई हो गया जी एम बी बी एस, मुन्ना भाई हो गया जी एम बी बी एस। कि नालायका के बाहर, नालायका के बाहर बैठा आला लटकार, होनहार की नमट गी जी फाइल, mobile हाय mobile, mobile हाय mobile. एक समय था साहब, एक फैशन हुआ करता था, जब बैलेंस नहीं था उसके बाद भी कान के लगा करके लोग बेमतलब ही hello hello किया करते थे। इस तरह की एक बात देखिए आप कि फैशन में दिखावटी लटकाया फिर बंटी, एक लड़का था उसका नाम बंटी था, तो देखी हुई बात मैंने इसमें निवेदन किया कि फैशन में दिखावटी लटकाया फिर बंटी, छत पर जार बातां कर सामहाली अंटी। स्वतंत्रता देखिए आप mobile की वजह से कि फैशन में दिखावटी लटकाया फिर बंटी, छत पर जार बातां कर सामहाली अंटी। के बार बार साहब को ऑफिस को बुलाओ, मैडम सोचे बांध लीजिए कटी की घंटी। के ऑफिस देखो पहली जार, ऑफिस देखो पहली जार, मैडम खावा मन में खार, वहां की रह गई जी बांधी बूंदी पायल। Mobile हाय mobile, mobile हाय mobile. लोग बाग झूठ बहुत बोलते हैं साहब, इस होंगे कहाँ पर और बताते हैं कहाँ पर। इस तरह से एक बात देखिए आप, इसमें कैसे झूठ बोल रहा है कोई। मैंने इसको बेतार कहा क्योंकि इसमें तार नहीं होते, वायरलेस होता है। कि झूठी शान में भी घणो काम को बेतार, कई लोग डींग हाँक रिया छे बेसुमार। कि झूठी शान में भी घणो काम को बेतार, कई लोग डींग हाँक रिया छे बेसुमार। कि जाजरू में बैठी है मरोड़िया खार खरिया छे टॉयलेट में। कि झूठी शान में भी घणो काम को बेतार, कई लोग डींग हाँक रिया छे बेसुमार। कि जाजरू में बैठी है मरोड़िया खार खरिया छे, अभी एक जरूरी मीटिंग में हूँ यार, अभी एक जरूरी मीटिंग में हूँ यार। के होवे कहीं और, होवे कहीं और, बतावे कहीं और, या चुकी हो जी मजाक यानी डायल।
mobile हाय mobile mobile हाय mobile. लेकिन ऐसी बात नहीं है साहब, सूचना के क्षेत्र की सबसे बड़ी क्रांति हुई है mobile. तब मैंने बात करने का प्रयास किया, लीजिए कि सूचना का क्षेत्र में अनोखो चमत्कार, बिजनेस में भी बराबर को जोड़ीदार mobile. के सूचना का क्षेत्र में अनोखो चमत्कार, बिजनेस में भी बराबर को जोड़ीदार। के अठ फैर लोगा का खल्या में टेलीफोन, आफतकाल में भी पूछा दे छे पुकार। के जुड़ो इंसु इंटरनेट, पूरी दुनिया से जुड़ जाओ आप, जुड़ो इंसु इंटरनेट, बातें कर लियो सेक्रेट, घटे दूरी बचे टाइम और आयल। Mobile हाय mobile mobile हाय mobile. एक और छंद जिसको मैं कौमी एकता का छंद कहता हूँ साहब, किस तरह से इस सूचना के क्षेत्र में जो क्रांति हुई है, इस टेक्नोलॉजी का दुरुपयोग हो रहा है। आजकल बच्चे बच्चे के पास mobile है, अपने माँ बापों को पता नहीं कि बच्चे पीछे से क्या कर रहे हैं। इसलिए मैंने एक छंद निवेदन करना चाहता हूँ। देखिए आप कि कॉलेज का लड़का लड़कियां कहीं न मजाक करा दिया mobile ने, कि कॉलेज का लड़का लड़कियां कहीं न मजाक करा दिया, और mobile न mobile तू दिल का तार मिला दिया। माँ बापों को पता नहीं कि कॉलेज का लड़का लड़कियां गई न मजा करा दिया, और mobile न mobile तू दिल का तार मिला दिया। कि धन्ना की सेटिंग मन्नी तू मन्ना की धन्नी, धन वाले और मन वाले कोई आड़ में नहीं आ रहा आजकल साहब। कि कॉलेज का लड़का लड़कियां गई ने मजा करा दिया, और mobile न mobile तू दिल का तार मिला दिया। कि धन्ना की सेटिंग मन्नी तू मन्ना की धन्नी तू, और माँ बापा के छाने तू मलबाया आसान करा दिया। कि ले गयो उमर सू फोरी, फोरी कहते हैं छोटी, ले गयो उमर सू फोरी, अंकल पीटर की छोरी, वो चाची को छोरो इस्माइल। Mobile हाय mobile mobile हाय mobile. कोई बाथरूम मत, कोई बेडरूम मत, कोई साइकिल पर मोटरसाइकिल पर, कोई मोटर गाड़ी में तो कोई रेलगाड़ी में तो, हर कोई मल्ल करता hello hello. कोई कान के चपकार, कोई कमर में लटकार, राख छाती सु लगार जाने लल्लो। के नया युग को आविष्कार, चाहे नर हो या नार, जन जन की बदल गई स्टाइल। Mobile हाय mobile mobile हाय mobile. <clears throat> बहुत बहुत धन्यवाद आपसे।
बहुत बढ़िया सर, बहुत अच्छी।
जब कहीं हम कवि सम्मेलनों में या कहीं भी बाहर जाते थे तो दीवारों पर पंक्तियां लिखी मिलती थी कि एक बेटी पढ़ेगी और सात पीढ़ी तरेगी। तो महिला उत्थान के लिए एक प्रेरणादायी रचना मेरे मन में आई और कुछ लिखने का प्रयास किया। मैं वो रचना आपको सुनाने का प्रयास करता हूँ। लीजिए। <clears throat> एक बेटी पढ़ेगी और सात पीढ़ी तरेगी। किस तरह से? क्या कहती है उसकी माँ बेटी से कि बेटी तू पढ़ लिख जा, तेरा भविष्य सुधर जाएगा, तुझे मेरी तरह उलाहने सहन नहीं करने पड़ेंगे। ये गीत के मूल भाव है, निवेदन करना चाहता हूँ। देखिए <clears throat> क्या कह रही है बेटी, बेटी से उसकी माँ, हम्म, कि मांड बेटी मांड, पढ़ा रही है वो, और मूल विधा राजस्थानी में ही मैं अपनी बात करने का प्रयास कर रहा हूँ। देखिए आप कि मांड बेटी मांड, मांड बेटी मांड, मांड आडी लकीर, मांड खड़ी लकीर, दायां हाथ को छुल्लो री बायां हाथ को छुल्लो, मांड ऊपर मुखी चुल्लो, मांड नीचे मुखी चुल्लो, मांड गोल अंडो, मांड बीजनी को डंडो मांड। पढ़ा रही है वो कि मांड बेटी मांड, मांड बेटी मांड, मांड आडी लकीर, मांड खड़ी लकीर, दायां हाथ को छुल्लो री बायां हाथ को छुल्लो, मांड ऊपर मुखी चुल्लो, मांड नीचे मुखी चुल्लो, मांड गोल अंडो, मांड बीजनी को डंडो मांड। केरी पढ़ लिख बेटी मारी राज करेगी, कारा मोटरा में बैठी बैठी फरेगी। मांड बेटी मांड, मांड बेटी मांड, मांड आडी लकीर, मांड खड़ी लकीर। कि बदलियो जमानो बेटी तू भी तो बदल, बदलाव का समय आया है। कि बदलियो जमानो बेटी तू भी तो बदल री, थारे आगे खुशियां ये कब सुम चल री। बदलियो जमानो बेटी तू भी तो बदल री, थारे आगे खुशियां ये कब सुम चल री। अनपढ़ औरतां दबेल रही मर्दां की, अनपढ़ औरतां दबेल रही मर्दां की, फेर कत्या जीवती माखी न तू नंगल री, फेर कत्या जीवती माखी न तू नंगल री। कि मारी कड़वी बातां का जे, मारी कड़वी बातां का जे घूंट भरेगी, कारा मोटरा में बैठी बैठी फरेगी। मांड बेटी मांड, मांड बेटी मांड, मांड आडी लकीर, मांड खड़ी लकीर। बेटी सारे काम हम कर लेंगे, लेकिन तू अपना भविष्य बना, तू पढ़ने जा। क्या कह रही माँ उसकी बेटी, देखिए आप कि छोड़ बेटी छोड़ तू तो झाड़ा री बुआरन, थारा बापू चरा लेगा गाई और लुआरन। लुआरा कहते हैं गाय का छोटा बछड़ा। कि छोड़ बेटी छोड़ तू तो झाड़ा री बुआरन, थारा बापू चरा लेगा गाई और लुआरन। पोथी पाटी ले जा तू शिक्षा का मंदरिया में, पोथी पाटी ले जा तू शिक्षा का मंदरिया में, खूब फूल बादे थारा ज्ञान का हजारन, खूब फूल बादे थारा ज्ञान का हजारन। कि फिर थारी मर्जी पे तू, फिर थारी मर्जी पे तू दस्तखत करेगी, कारा मोटरा में बैठी बैठी फरेगी। मांड बेटी मांड, मांड बेटी मांड, मांड आडी लकीर, मांड खड़ी लकीर, दायां हाथ को छुल्लो री बायां हाथ को छुल्लो, मांड ऊपर मुखी चुल्लो, मांड नीचे मुखी चुल्लो, मांड गोल अंडो मांड बीजनी को डंडो मांड। एक और छंद देखिए आप कि बेटी हमने तुझे पैदा करने के लिए कितनी मिन्नतें मांगी और हम क्या बनाना चाहते हैं बेटी को, इस छंद में निवेदन करने का प्रयास देखिए <clears throat> कि ढोक्या सारा देव तारी से ही कुल देवी, से ही यानी सेवा की, कि ढोक्या सारा देव तारी से ही कुल देवी, और बोली कतनी बोला रिया तू जाने काई बेटी, कि ढोक्या सारा देव तारी से ही कुल देवी, और बोली कतनी बोला रिया तू जाने काई बेबी, कि माराड़ मांस की तू मैदा छेरी बावली, निचोड़, कि माराड़ मांस की तू मैदा छेरी बावली, भावना का घी में पाकी जीव की जलेबी। फिर से निवेदन करना चाहता हूँ कि ढोक्या सारा देव तारी से ही कुल देवी, और बोली कतनी बोला रहा तू जाने काई बेबी, कि मारा हाड़ मांस की तू मैदा छेरी बावली, मारा हाड़ मांस की तू मैदा छेरी बावली, भावना का घी में पाकी जीव की जलेबी। ये होती बेटियां कि अक्षरा की चाशनी में, अक्षरा की चाशनी में डूब कर झरेगी, कारा मोटरा में बैठी बैठी फरेगी। मांड बेटी मांड, मांड बेटी मांड, मांड आडी लकीर, मांड खड़ी लकीर। और जो लोग ये कहते हैं कि पढ़ लिख करके क्या करेगी, आगे पीछे चूल्हा ही तो फूंकना है। मैंने एक कवि होने के नाते पूरी दमदारी से विरोध किया है उन लोगों का। निवेदन करना चाहता हूँ, आखिरी छंद देखिए आप कि काई पढ़नो आगे पाछे रोटियां ही बनानी छे, असी खोटी सोच कपटी लोगां की निशानी छे, काई फड़नो आगे पाछे रोटियां ही बनानी छे, असी खोटी सोच कपटी लोगां की निशानी छे। मैत्रेयी गार्गी सरोजनी इंदिरा गांधी, उस पीढ़ी से लेकर के इस पीढ़ी तक की वो पढ़ी लिखी औरतें हैं जिन्होंने अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग काम किए, जिनमें अब कल्पना चावला और सुनीता विलियम भी शामिल हो चुकी है। तब बात करने का प्रयास करता हूँ, देखिए आप कि काई पढ़नो आगे पाछे रोटियां ही बनानी छे, असी खोटी सोच कपटी लोगां की निशानी छे, मैत्रेयी गार्गी सरोजनी रे इंदिरा गांधी, जुग जान वेलु या न पढ़बा की पछाणी छे, जुग जान वेलु या न पढ़बा की पछाणी छे। के फड़ी एक दन तू, के फड़ एक दन तू थाना दार जी बनेगी, कारा मोटरा में बैठी बैठी फरेगी। मांड बेटी मांड, मांड बेटी मांड, मांड आडी लकीर, मांड खड़ी लकीर।
बहुत बढ़िया सर, बहुत अच्छे।
बेटी कविता भी सर आपने बहुत उम्दा लिखी है। गौड़ साहब, आज आप हमारे शो में आए, बहुत अच्छी अच्छी आपने कविताएँ सुनाई, इसके लिए हम आपके तहे दिल से शुक्रगुजार हैं।
सुषमा जी, आपने मेरे को यहाँ बुलाया और ये सफ़र ज़िंदगी का जो कार्यक्रम मैं पहले भी देखता रहा हूँ, वो ये बहुत अच्छा कार्यक्रम आपका होता है और कई अच्छी अच्छी प्रतिभाएँ जो आप लोगों के सामने लाते हो, रूबरू करवाते हो, बहुत अच्छा लगता है। और आपका कार्यक्रम और इस कार्यक्रम में आपने मुझे भी मौका दिया, मुझे बुलाया, इसके लिए मैं बहुत बहुत आभारी हूँ आपका। बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद, नमस्कार।